जय हिंद, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gyan For Exam में और Gyan shala में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे Ncert science का क्लास सेवन चैप्टर नंबर चौदह। आपको पता है कि हमारे द्वारा ncert का क्लास सिक्स टू ट्वेल्व तक की पूरी साइंस कवर करने के लिए हमने ये सीरीज़ शुरू किया था, जिसके अंतर्गत हम क्लास बाय क्लास चैप्टर दर चैप्टर आपको एक एक चैप्टर डेली करा रहे हैं, जिसके अंतर्गत हमारा क्लास सिक्स पूरी तरह समाप्त हो गया है। क्लास सिक्स का टोटल सोलह चैप्टर था, वो समाप्त हो गया। अब क्लास सेवन हमारा चल रहा है। क्लास सेवन के अंतर्गत टोटल अट्ठारह चैप्टर है और इस अट्ठारह चैप्टर में आज हमारा चौदह नंबर चैप्टर होगा। आप यहाँ देख सकते हो छोटा घेरा में है। ये जो आप पीडीएफ में चैप्टर नंबर दस देख रहे हो, ये न्यू ncert के अंतर्गत चैप्टर नंबर टेन है। ओल्ड ncert के अनुसार टोटल चैप्टर अट्ठारह है। ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ कि जो चैप्टर न्यू ncert में नहीं है वो ओल्ड ncert से कवर कर रहा हूँ और जो ओल्ड में नहीं है वो न्यू से कवर कर रहा हूँ। इसलिए यहाँ पर ओवरऑल टोटल चैप्टर हमारा चैप्टर नंबर चौदह है और ऐसे दसवां न्यू ncert के अनुसार। तो आज का जो हमारा वीडियो रहेगा वह है विद्युत धारा और इसके प्रभाव से बहुत ही इंपॉर्टेंट सभी पॉइंट होने वाले हैं। और इससे पहले भी जितने भी क्लास हमने कराया है वह भी इम्पॉर्टेंट था, तो आप लोग उसको कंटिन्यू देखा करें। और जो है इसका एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना दिया गया है, ncert आप जा कर के सर्च करोगे Ncert science series by Amarjeet Kumar, तब आपको वहाँ पर दिख जाएगा पूरी ncert एक एक लाइन करके। ठीक है, तो थोड़ा प्लेलिस्ट आप चेक कर लिया कीजिए। बहुत सारे लोगों का आता है मैसेज, सर प्लेलिस्ट बना दीजिए, तो प्लेलिस्ट बनाया हुआ है आपकी सुविधा अनुसार। आइए अब हम बात करेंगे विद्युत धारा और इसके प्रभाव, और इसके लिए आपको क्या करना है। क्लास शुरू करने से पहले आप अपने साथ पेन पेंसिल लेकर के बैठेंगे, कॉपी लेकर के बैठेंगे, जो कुछ भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा उसको आप नोट करते चलेंगे, क्योंकि मेरा पढ़ाने का तरीका एक है कि मैं इस पूरे पीडीएफ को पहले हाईलाइट करता हूं आपके लिए। ये पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएगा। तो क्लास के अंतर्गत मैं वही उतना पॉइंट पढ़ता हूं जितना आपके लिए ज़रूरत होती है, बाकी जो मनोरंजन और क्रियाकलाप है वो आपके लिए ज़रूरी नहीं है तो हम नहीं कराते। तो जितना भी हाईलाइटेड पॉइंट होगा उसको आप नोट करते चलेंगे। और क्लास शुरू करने से पहले एक बार आप वीडियो को शेयर करके आएँ, लाइक कमेंट तो आप करते ही हैं, और भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा करके आएँ। तो आइए अब बहुत होगी बात, अब हम सीधे करेंगे शब्दों से शब्द और एक दूसरे को मिलाते हैं। और कहता है सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है उसके अनुसार कि विद्युत अवयव के प्रतीक के अंतर्गत हम जानेंगे। नॉर्मली आपको पता होगा कि आप विद्युत से परिचित हैं। आप अपने घर में अगर अभी आप पढ़ाई भी कर रहे होंगे तो मुझे लगता है कि आपका टीवी, कूलर, पंखा, बल्ब कहीं ना कहीं जल रहा होगा। तो ये सभी क्या है जो जल रहे हैं, ये विद्युत से ही जलता है, यानी कि इलेक्ट्रिक होता है। तो इसको समझने के लिए हमें एक ज़रूरत होगी कुछ अन्य नए नए पॉइंट को जानना। उसी पॉइंट के अंतर्गत सबसे पहले हम जानेंगे विद्युत अवयव के प्रतीक। विद्युत अवयव के प्रतीक को हम ध्यानपूर्वक अगर देखते हैं तो कहता है कि विद्युत सेल के प्रतीक पर ध्यान दीजिए, इसमें एक लंबी रेखा तथा एक दूसरी छोटी परंतु मोटी समानांतर रेखा है। क्या आपको याद है कि विद्युत सेल में एक धन टर्मिनल और एक ऋण टर्मिनल होता है? ये आप याद रखेंगे। विद्युत सेल में एक धन टर्मिनल और एक ऋण टर्मिनल होता है। विद्युत सेल के प्रतीक में लंबी रेखा धन टर्मिनल को और छोटी प्लस मोटी रेखा ऋण टर्मिनल को निरूपित करता है। सॉरी, ये पॉइंट आपको याद रखना है। विद्युत सेल जो होता है उसमें एक धन टर्मिनल और एक ऋण टर्मिनल होता है। जो लंबा वाला रेखा ऐसे बना रहता है उसको हम पॉजिटिव टर्मिनल यानी कि धन टर्मिनल कहते हैं, और जो छोटा लेकिन मोटा होता है उसको हम निगेटिव यानी कि ऋण टर्मिनल के नाम से जानते हैं। तो ध्यान रखना है, ये सवाल अक्सर पूछे जाते हैं। फिर अब आता है कि ध्यान दीजिए, एक सेल का धन टर्मिनल दूसरे सेल के ऋण टर्मिनल से संयोजित किया जाता है। दो या अधिक सेल इस प्रकार के संयोजन को बैटरी कहते हैं। बैटरी किसे कहा जाता है? तो दो या अधिक सेलों के प्रकार का संयोजन जो होता है बैटरी कहलाता है। और ये जो है एक सेल का धन ध्रुव दूसरे सेल का ऋण ध्रुव के साथ मिक्स होता है। क्या याद रखना है? एक सेल का धन टर्मिनल दूसरे सेल के ऋण टर्मिनल से संयोजित किया जाता है, ये याद रखना है। और जब ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन के दोनों टर्मिनल जब मिलते हैं और वैसे ही दो या दो से अधिक सेल को एक साथ अपोजिट डायरेक्शन के साथ संयोजित किया जाता है तो वह कहलाता है बैटरी। ठीक है, मैं पूरे पॉइंट को आपको समझाते चलूँगा, क्लियर करते चलूँगा, तो उसको आप ज़रा ध्यान से सुनते समझते चलेंगे। अब देखो, ये जो बॉक्स दिया गया है यहाँ से सवाल खास करके रेलवे में पूछा जाता है, और अभी आपको पता होगा कि रेलवे का एएलपी का यानी कि ड्राइव लोको पायलट का भी वैकेंसी आ चुका है, टेक्नीशियन का बहुत जल्द आने वाला है, तो उन सभी में ये पॉइंट पूछे जाते हैं यहाँ से। तो आप देख सकते हो विद्युत सेल, विद्युत सेल का जो प्रतीक है ये होता है, ठीक है, ये जो लंबा वाला दिख रहा है ये पॉजिटिव है और इस साइड जो दिख रहा है वो है आपका निगेटिव धन, है ना। फिर विद्युत बल्ब है, विद्युत बल्ब का ये प्रतीक होता है, याद रखना एक एक प्रतीक को। स्विच ऑन और ऑफ की स्थिति में ये प्रतीक होता है, आपसे रेलवे में पूछा जाता है, ये प्रतीक दे देगा और वो बता पूछेगा कि ये किसका प्रतीक है, ठीक है। तो स्विच ऑन और ऑफ में ये जो है स्विच ऑन है, जब दोनों पॉइंट एक दूसरे से सटा रहे तो ऑन है, जब दोनों पॉइंट में से एक पॉइंट उससे उठा रहे ऊपर रहे तो वो ऑफ कहलाता है।
फिर जब दो या दो से अधिक बैटरियों का सेलों का संयोजन किया जाता है तो वो बैटरी कहलाता है। और ये जो सिंगल तार होता है उसको हम संयोजी तार के रूप में प्रयोग करते हैं। किसमें करते हैं? संयोजी तार के रूप में प्रयोग करते हैं। तो युक्ति पूरी प्रतीक याद रखना है कौन कौन सी। विद्युत सेल का प्रतीक एक ये होता है, विद्युत बल्ब का ये है, ये विद्युत स्विच ऑन की स्थिति है, फिर ऑफ की स्थिति ये है, ये सेल बैटरी की है और ये संयोजित तार का। आपको ये भी पता होगा कि बैटरी का उपयोग हम कहाँ करते हैं, तो टॉर्च, ट्रांजिस्टर, रेडियो, खिलौना, टीवी रिमोट कंट्रोल, ये सभी में हम क्या करते हैं, बैटरी का प्रयोग करते हैं। अब यहाँ जो है दो सेल की बैटरी, चार सेल की बैटरी बनाया गया है जो आपके काम के लिए नहीं है। ज़्यादा इसके बारे में जानना है तो आप आईटीआई कर लीजिए <laughs> इलेक्ट्रीशियन से, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ पीएचडी करना है नहीं। अब यहाँ पर बॉक्स में कहता है कि पहेली तथा बूझो यह जानना चाहता है कि क्या ट्रैक्टर, ट्रक तथा इन्वर्टर में उपयोग होने वाली बैटरियाँ भी सेल से बनी होती है, तब फिर भी उन्हें बैटरी क्यों कहते हैं? क्या आप इस प्रश्न का उत्तर पता लगाने में इसकी सहायता कर सकते हैं? ये है ट्रक की बैटरी जिसको दिखाया गया है। तो हम कैसे इसको समझेंगे, इसको समझने के लिए आपको यहाँ पर आना होगा। क्या आपको याद है कि बल्ब केवल तभी दीप्त होता है जब स्विच ऑन की स्थिति में होता है? जैसे ही स्विच ऑन की स्थिति में होता है वैसे ही बल्ब दीप्त हो जाता है। यानी कि किसी भी बल्ब को जलाने के लिए स्विच को ऑन करना होगा। आप बताओ, हम यहाँ पर दो पिक्चर बना रहे हैं, स्विच एक ये है और एक ये है। आप बताओ इसमें से कौन सा जो है, इसको हम ए नाम देते हैं, इसको हम बी नाम देते हैं। आपको बताना है कि कौन सा जो है स्विच ऑन का प्रतीक है। स्विच ऑन का प्रतीक कौन सा है वो आप कमेंट में बता दो। अब आगे बढ़ते, अब आप ये बताओ कि ये जो दिया गया है ये ये किसका प्रतीक है। हम आपको ऑप्शन दे रहे हैं, ए नंबर में ऑप्शन है बी, आ, सेल का और बी नंबर ऑप्शन है आपका बल्ब का। आप आंसर दो, ये किसका प्रतीक है। आगे चलते, चलो यहाँ पर भी एक प्रतीक है, इसको आप बताओ ये कौन सा प्रतीक है, ऑन है या ऑफ है, इसको बताना है आपको। रिवीजन करने के लिए आपको ये सभी चीज़ को बार बार पढ़ना, ध्यान देना ज़रूरी है, तो ध्यान दे लेंगे और आपको बोलना चाहिए, आपको मन ही मन बोलना भी ज़रूरी है। अब कहता है कि बल्ब एक पतला तार होता है जिसे तंतु अथवा फिलामेंट कहते हैं। सॉरी, बल्ब में एक पतला तार होता है जिसे तंतु अथवा फिलामेंट कहते हैं। यह तभी दीप्त होता है जब इससे विद्युत धारा प्रवाहित होती है। यदि बल्ब का तंतु टूट जाता है तो वह फ्यूज हो जाता है। आपने अक्सर पढ़ा होगा कि बल्ब का तंतु अगर टूट जाता है तो वो फ्यूज बल्ब कहलाता है। और बल्ब के अंदर एक जो पतला तार होता है जिसे हम फिलामेंट कहते हैं, और फिलामेंट तभी जलता है जब उसमें विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। देखो मैं बार बार कहता हूँ, जो Ncert है ना, ncert हर किसी के बस की बात नहीं है पढ़ना और पढ़ाना दोनों, ठीक है। इसलिए अगर आप इस चीज़ को पढ़ रहे हो तो आप ध्यानपूर्वक आधा घंटा 45 मिनट पढ़ो, ठीक है। ऐसा नहीं कि उछल कूद करते रहे जैसे अपने यहाँ की सरकार होती है, वो कभी इधर कभी उधर होता रहता है, ठीक है। तो वो उछल कूद करने वाले बंदर के जैसा इस पेड़ से उस पेड़, तो आपको कुछ नहीं होगा, क्योंकि वर्तमान में जो एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो सेम टू सेम में उठाए जा रहे हैं एनसीईआरटी से। तो आपको थोड़ा सीरियस होकर के अगर आप इस सीरीज़ में कंटिन्यू हो तो सीरियस होकर के आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर ऐसे ही उछल कूद आ गए, स्क्रीन पे दिख गया एनसीईआरटी तो थंबनेल देख करके आ गए, दो मिनट रुके चल दिए, तो वैसे कुछ नहीं होने वाला। वैसे आने वाले जाने वाले आयो राम गयो राम वाली कहानी बहुत है, लेकिन वही सही से टिकेगा जो उसको पढ़ना होगा, जिसको आगे कुछ करना होगा। तो कुछ करना है तो वीडियो में पूरी बनी रहे और पूरा वीडियो देखें आप। मैं तो बार बार कहता हूँ आप दोबारा मेरा वीडियो मत देखो, आप खुद का नोट्स बनाओ। यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हाईलाइट किया हुआ है, बस उसी को आपको छाप लेना है। आगे चल करके आपका संपूर्ण एनसीईआरटी का नोट्स बन जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो का फ़ायदा आपको उठाना चाहिए, ये ना कि आए देखे चले गए। अब देखिए यहाँ पर कुछ पॉइंट दिया है कि ध्यान दीजिए, कुंजी अथवा स्विच को परिपथ में कहीं पर भी लगाया जा सकता है, ठीक है। ये कथनात्मक सवाल यहाँ से बनते हैं, तो ध्यान रखना है कि कुंजी अथवा स्विच, जो स्विच होता है ऑन ऑफ की, उसी को हम कुंजी कहते हैं। तो कुंजी और स्विच को परिपथ में यानी कि जो तार होता है उस सीरीज में आप कहीं भी लगा सकते हो। कहता है जब स्विच ऑन की स्थिति हो में होता है तो बैटरी के धन टर्मिनल से बैटरी के ऋण टर्मिनल तक परिपथ पूरा होता है, यानी कि विद्युत धारा जो है वो पॉजिटिव से निगेटिव की ओर चलता है, ये याद रखना है। परिपथ को तब बंद कहा जाता है जब सारे परिपथ में तुरंत विद्युत धारा प्रवाहित होने लगे। क्या कह रहा है कि परिपथ को तब बंद कहा जाता है, सॉरी, जब धन टर्मिनल से बैटरी के ऋण टर्मिनल तक परिपथ पूरा होता है, परिपथ को तब बंद कहा जाता है तथा सारे परिपथ में तुरंत विद्युत धारा प्रवाहित होने लगता है। ये क्या कह रहा है, जब स्विच ऑन की स्थिति हो तब। फिर कहता है कि जब स्विच ऑफ की स्थिति में होता है तो परिपथ अधूरा होता है, तब इसे खुला परिपथ कहते हैं। ध्यान रखना है कि जब स्विच ऑन होता है और विद्युत धारा जो है धन टर्मिनल से ऋण टर्मिनल की ओर पूरा जाता है तो वह परिपथ पूर्ण होता है, वह परिपथ बंद परिपथ कहलाता है। जबकि जब स्विच ऑफ होता है तो अधूरा परिपथ पूरा होता है और इसी अधूरा परिपथ को हम खुला परिपथ कहते हैं। इस स्थिति में परिपथ के किसी भाग में कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होता है। तो ओवरऑल इस बॉक्स से आपको दो चीज़ जानना है। एक तो कि ऑन की स्थिति में जब बैटरी होता है तो उसे हम बंद परिपथ कहते हैं और जब ऑफ की स्थिति में होता है तो उसे हम खुला परिपथ कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखा करेंगे।
अब आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर चेतावनी दी गई है जो ऐसे आपके लिए है नहीं लेकिन ज़रूरी भी है। कहता है विद्युत मेंस, मेंस मतलब जो मुख्य लाइन होता है, विद्युत मेंस से संयोजित दीप्त विद्युत बल्ब को कभी न छुएं, यह अत्यधिक तप्त हो सकता है तथा आपका हाथ जल सकता है। विद्युत मेंस, विद्युत जनित्र अथवा इन्वर्टर की विद्युत आपूर्ति से कभी भी छेड़छाड़ न करें, आपको विद्युत आघात लग सकता है जो घातक हो सकता है। यहाँ सुझाए गए सभी क्रियाकलाप के लिए केवल विद्युत सेल का उपयोग कीजिए। यहाँ पर कुछ क्रियाकलाप है उसके लिए बात कर रहा है, ठीक है। अब आइए यहाँ पर क्रियाकलाप 10.3 में एक तार की बात की है, नाइक्रोम की तार। ये नाइक्रोम की तार किसमें होता है? विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट बना होता है वो नाइक्रोम की तार होता है, तो इसलिए आप उसको ध्यान में रखें। अब आगे क्या है, फिर से सावधानी दी गई है कि स्विच को ऑन की स्थिति में अधिक समय तक न रखें, ऐसा करने से सेल अति शीघ्र दुर्बल, दुर्बल हो सकता है। मतलब ज़्यादा देर तक अगर आपका यूज नहीं है बल्ब का, पंखा का, टीवी, फ्रिज का, तो आप स्विच को बंद करके रखें ताकि कोई भी झटका होने पर आपके उपकरण जो है वो सुरक्षित रह सके। कहता है कि जब किसी तार से कोई विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह तप्त हो जाता है, इसे विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। विद्युत धारा का तापीय प्रभाव क्या है? तो जब भी किसी तार से कोई विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह तप्त हो जाता है, मतलब जल उठता है, चमक उठता है, इसे हम विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। कहता है कि आप किसी ऐसे विद्युत साधित्र का नाम बता सकते हैं जिसमें विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का उपयोग होता है, ऐसे साधित्र की सूचियां बनाइए। हम आपको एक बता देते हैं, हीटर। हीटर हो गया, बल्ब हो गया, ये सभी को आपने देखा होगा। आयरन हो गया, आयरन मतलब जो इस्त्री करने वाला जो होता है कपड़ा जिससे आप प्रेस करते हैं वो, ये सभी क्या है तो तापीय प्रभाव पर ही काम करता है, यानी कि जब उसमें विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो तापीय प्रभाव पर काम करता है। आपने कमरों को गर्म करना अथवा खाना पकाने में उपयोग होने वाले विद्युत तापक यानी कि विद्युत हीटर देखे होंगे। इन सभी में तारों की एक कुंडली होती है। तार की इस कुंडली को विद्युत तापन अवयव अथवा केबल अवयव या फिलामेंट कहते हैं। आपने यह ध्यान दिया होगा कि जब इन संधारित्रों को विद्युत मेंस से संयोजित करके स्विच को ऑन की स्थिति में स्विच को ऑन की स्थिति में जब हम छोड़ते हैं, मिलाते हैं, तो इसके अवयव रक्त तप्त होकर उष्मा देने लगता है। ये आप देख सकते हो, खाना पकाने वाला हीटर इसको बोलते हैं। हमने बहुत यूज किया है चोरी चोरी। चोरी चोरी कहने का मतलब यह है कि जब ट्रेनिंग में थे ना तो वहाँ पे यूज करते थे क्वार्टर में।
कहता है किसी तार में उत्पन्न ऊष्मा का परिमाण उस तार के पदार्थ, लंबाई तथा मोटाई पर निर्भर करता है। क्या है? किसी तार में उत्पन्न ऊष्मा का परिमाण उस तार के पदार्थ यानी कि धातु जिससे बना होता है उसकी लंबाई तथा मोटाई पर निर्भर करता है। अतः विभिन्न आवश्यकताओं के लिए विभिन्न पदार्थों तथा विभिन्न लंबाई एवं मोटाई के तार उपयोग किए जाते हैं। तो अब आपको यहाँ याद रखना है कि किसी भी तार में उत्पन्न ऊष्मा का परिणाम यानी परिमाण किस पर निर्भर करता है, तो उस तार की पदार्थ यानी कि किसका बना हुआ है उस पर, उसकी लंबाई और मोटाई। तो ये पूरी तरह से याद रखना है ये लाइन कि किसी भी तार के ऊष्मा का परिमाप उस पदा उस तार की पदार्थ, लंबाई और मोटाई पर निर्भर करता है। विद्युत परिपथों को जोड़ने में प्रयोग होने वाले तार सामान्यतः गर्म नहीं होते, ध्यान रखना है। विद्युत परिपथों को जोड़ने में प्रयोग होने वाले जो संयोजित तार होता है वो गर्म नहीं होता। इसके विपरीत कुछ विद्युत साधित्र के अवयव इतने अधिक तप्त हो जाते हैं कि आसानी से दिखने दिखाई देते हैं। विद्युत बल्ब के कहाँ गया? विद्युत बल्ब के तंतु इतने उच्च ताप तक तप्त हो जाते हैं कि दीप्त होकर प्रकाश देना आरंभ कर देते हैं। चित्र 1.12 में ये जो आप देख रहे हैं विद्युत बल्ब का दीप्त तंतु, उसके बारे में बता रहा था। क्या बता रहा था कि विद्युत परिपथ को जोड़ने में प्रयोग होने वाले तार सामान्यतः गर्म नहीं होते, लेकिन कभी-कभी जो विद्युत साधित्र के रूप में जब उसके अवयव इतने ज़्यादा तप्त हो जाते हैं कि वो तप्त जलता हुआ दिखाई देता है। अब यहाँ पर है बूझो अपनी स्त्री का अवयव देख नहीं देख पाया। पहेली ने उसे बताया कि निमज्जन तापक यानी कि इमर्सन हीटर, हॉट प्लेट, विद्युत इस्त्री, गीजर, विद्युत केतली, हेयर ड्रायर जैसे विद्युत साधित्रों में अवयव के ऊपर आवरण होता है। क्या आपने किसी साधित्र का अवयव देखा है? ये जो आप देख रहे हो यही है आपका विद्युत तापन के लिए लगा हुआ आवरण। तो अब यहाँ से इस बॉक्स से आपको ये बताना चाहा कि इमर्सन हीटर, हॉट प्लेट, विद्युत इस्त्री, गीजर, विद्युत केतली, हेयर ड्रायर, ये सभी जो है किसका उदाहरण है? तो विद्युत तापन संयंत्र का उदाहरण है। किसका? विद्युत तापन संयंत्र का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं। कहते हैं यदि किसी तार से बड़े परिमाण की विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो तार इतना अधिक तप्त हो सकता है कि वह पिघलकर टूट जाएगा। मतलब ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ेगा तो नॉर्मल सी बात है टूट जाएगा, उतना आप जानते हैं।
अब इंपॉर्टेंट है यहाँ पर इस बॉक्स के अंतर्गत, बॉक्स को ज़रा ध्यान से समझिएगा, यहाँ से बहुत सारे शॉर्टकट जो नाम होता है, शॉर्ट नेम, वो दिखाई देगा। जैसे है कि प्रकाश उत्पन्न करने के लिए तापदीप्त बल्ब का प्रायः उपयोग होता है, लेकिन यह ऊष्मा भी देता है, यानी कि बल्ब जो होता है वो ऊष्मा भी देता है। इसका अर्थ यह है कि प्रति प्रयुक्त विद्युत का एक भाग ऊष्मा उत्पन्न करने में व्यय होता है, यानी कि विद्युत का जो एक हिस्सा होता है वो ऊष्मा एनर्जी को उत्पन्न करने में भी खर्च होता है। यह वांछनीय नहीं है, मतलब ज़रूरी नहीं है, ठीक है, क्योंकि इससे विद्युत की क्षति होती है। प्रतिदीप्त नलिकाएं, ये ध्यान रखना है, पली प्रतिदीप्त नलिकाएं फ्लोरोसेंट ट्यूबलाइट तथा सहंत प्रतिदीप्त लैंप, जिसको सी एफ एल बोलते हैं, सी एफ एल बल्ब आपने बहुत देखा होगा, तो सहंत प्रतिदीप्त लैंप को सी एफ एल बोला जाता है। इनसे बेहतर दक्ष प्रकाश स्रोत है। किससे? तो जो तापदीप्त बल्ब होता है, जो लाल जैसा बल्ब आप जो देखते होंगे, उसकी अपेक्षा सी एफ एल बल्ब जो होता है या फ्लोरोसेंट ट्यूबलाइट जो होता है, ये सभी क्या है, कम ऊर्जा में ज़्यादा ऊष्मा देता है और एक्स्ट्रा ऊष्मा भी उत्पन्न नहीं करता है। आजकल प्रकाश उत्सर्जक डायोड, जिसे हम एल ई डी कहते हैं, बल्बों का उपयोग बढ़ रहा है। एक निश्चित तीव्रता का प्रकाश उत्पन्न करने के लिए तापदीप्त बल्ब, प्रतिदीप्त नलिका तथा सहंत प्रतिदीप्त नलिकाओं की तुलना में एल ई डी बल्ब विद्युत कम का उपयोग करता है। इस प्रकार एल ई डी बल्ब बहुत ही विद्युत दक्ष है और इसलिए इन्हें प्राथमिकता दी जा रही है। यानी कि हमें यहाँ पर तीन चार बल्ब का नाम बताया गया है। एक प्रतिदीप्त नलिका जिसे हम फ्लोरोसेंट ट्यूबलाइट कहते हैं, ये आप यहाँ देख सकते हो। फिर सी एफ एल ये वाली देख सकते हो। उसके बाद एल ई डी बल्ब जो होता है ये सभी को आप देख सकते हो। इन सभी बल्बों में सबसे ज़्यादा जो कम विद्युत ऊर्जा में ज़्यादा ऊष्मा दे रहा है, मतलब कम विद्युत खपत में ज़्यादा ऊष्मा जो दे रहा है, वह एल ई डी बल्ब होता है। खैर, ऐसे विद्युत साधित तथा गैजेट को प्रयोग करने की सलाह दी जाती है जो विद्युत दक्ष हो। भारतीय मानक ब्यूरो नई दिल्ली, ये ध्यान रखना है। भारतीय मानक ब्यूरो नई दिल्ली उत्पादों को मानक चिन्ह प्रदान करता है जिसे मार्क कहते हैं, जो कि उत्पादों पर दिए गए निर्देशों की अनुरूपता का आश्वासन देता है। बस आपको याद रखना है कि मार्क क्या है, तो भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा दी गई चिन्ह है जिसे मार्क कहा जाता है, और भारतीय मानक ब्यूरो जो है ये नई दिल्ली के अंतर्गत स्थित होता है। नोट में दिया है कि प्रतिदीप्त नलिका तथा सीएफएल में पारे का बाष्प होता है। देखिए यही सब सवाल डायरेक्ट पूछा जाता है, ठीक है, कि प्रतिदीप्त नलिका और सीएफएल में किसकी बाष्प होता है, तो पारे का बाष्प होता है जो कि विषैला होता है। अतः खराब प्रतिदीप्त नलिका तथा सीएफएल का निपटारा सावधानीपूर्वक किया जाना चाहिए। आप निपटारा करोगे कि नहीं करोगे वो अलग चीज़ है, लेकिन आपको एग्जाम के पर्पज से ये याद रखना है कि प्रतिदीप्त नलिका तथा सीएफएल में पारे का बाष्प भरा होता है। आप जो देखते होंगे ट्यूब वगैरह बल्ब वगैरह, वो उजला उजला जो दिखाई देता है वो पारे का बाष्प के कारण ही दिखाई देता है, जो क्या है, विषैला है। अब आगे चलते हैं। अब ये जो आप पिक्चर देख रहे हो इसको हम फ्यूज बोलते हैं, ठीक है। इस फ्यूज के बारे में जानना है तो फ्यूज क्या कहता है कि कुछ विशेष पदार्थों के बने तारों से जब अधिक विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वे शीघ्र ही पिघलकर टूट जाते हैं। इन तारों का उपयोग विद्युत फ्यूज बनाने में किया जाता है। क्या है कि विद्युत फ्यूज वो है जब विद्युत परिपथ में अधिक विद्युत धारा प्रवाहित होने लगता है तो वह विद्युत परिपथ के अंतर्गत मौजूद विद्युत फ्यूज जो है वह पिघल कर टूट जाता है। इसे हम विद्युत फ्यूज के नाम से जानते हैं, जो कि आजकल सभी भवन सभी जगह पे लगाया जाता है। सावधानी क्या है कि कभी भी मुख्य परिपथ से संयोजित विद्युत फ्यूज की स्वयं जांच पड़ताल करने का प्रयास नहीं करना चाहिए। तथापि आप विद्युत परिपथों की मरम्मत करने वाली दुकान पर जाकर बेकार हो गए फ्यूजों की एक नए फ्यूज से तुलना कर सकते हैं। फ्यूज को कभी अपने से बनाना, तोड़ना, जोड़ना नहीं है, यही कहना चाह रहा। बॉक्स में इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि विद्युत परिपथों में अत्यधिक विद्युत धारा प्रवाहित होने का एक कारण विद्युत तारों में परस्पर सीधा संपर्क हो सकता है या परस्पर सीधा संपर्क हो जाना होता है। ऐसा टूट-फूट अथवा तारों के विद्युत रोधन के हटने के कारण हो सकता है। इससे लघु पतन यानी कि शॉर्ट सर्किट हो सकता है। अत्यधिक धारा प्रवाहित होने का एक कारण एक ही सॉकेट से कई युक्तियों को संयोजित करना हो सकता है। इससे परिपथ में अतिभारण हो सकता है यानी कि ओवरलोडिंग। आपने समाचार पत्रों में अतिभारण तथा लघुपतन के कारण लगने वाली आगों के बारे में पढ़ा होगा। यानी कि शॉर्ट सर्किट और जो अतिभारण है यानी कि ओवरलोडिंग जो है, इन सभी से जो आग लगता है उसका कारण क्या है? एक कारण ये है कि विद्युत धारा प्रवाहित होने के कारण जो विद्युत तार है उसमें परस्पर सीधा संपर्क हो जाता है, यानी कि दोनों सेम लाइन में जुड़ जाता है तो भी विद्युत धारा टूट जाता है और शॉर्ट सर्किट हो जाता है। या दूसरा कारण ये बताया जाता है कि उसमें ज़्यादा ओवरलोडिंग हो जाता है। मान लो कोई एक सॉकेट है, उस सॉकेट के अंतर्गत आपने तीन चार बल्ब, आठ दस बल्ब को उसी के उसी सॉकेट के अंदर जोड़ दिया तो वो क्या होगा, वो अतिभारण यानी कि ओवरलोडिंग के कारण फ्यूज कर जाता है। कहता है अतः फ्यूज सुरक्षा युक्ति है जो विद्युत परिपथ की क्षति तथा संभावित आग के प्रति सुरक्षा प्रदान करता है। उसके अंदर लगे तार जो होता है वो अधिक ओवरलोडिंग या शॉर्ट सर्किट होने के बाद वो पिघल करके टूट जाता है और आपके सभी उपकरण को बचाने का काम करता है। ये आप देख सकते हो विद्युत फ्यूज और फ्यूज होल्डर है। ये है विद्युत फ्यूज और ये फ्यूज होल्डर के रूप में जाना जाता है।
अब यहाँ देखिए, कह रहे कि आजकल फ्यूज के स्थान पर लघु परिपथ विच्छेदक, जिसको हम एमसीबी कहते हैं, ये वाली चीज़ आपने बहुत देखा होगा। ऐसा आपके घर में अगर इलेक्ट्रिक का पूरा बोर्ड होगा तो मेन लाइन के पास आप जा कर के देखेंगे तो यही चीज़ आपको दिखाई देगा। तो वही कह रहा है कि आजकल फ्यूज के स्थान पर लघु परिपथ विच्छेदक एमसीबी का उपयोग निरंतर बढ़ता जा रहा है। जब किसी परिपथ में विद्युत धारा सुरक्षा सीमा से अधिक हो जाती है तो ये ऐसे स्विच होते हैं जो स्वतः ही ऑफ हो जाते हैं। आप इन्हें फिर से ऑन कर दें तो पुनः परिपथ पूरा हो जाता है। डब्बे पर भी आईएसआई चिन्ह अवश्य देखिए। आईएसआई का मतलब हो गया इंडियन स्टैंडर्ड, जो भारतीय मानक ब्यूरो है, इंस्टीट्यूट, इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट नई दिल्ली, उसके अनुसार ये मार्क लगा होता है। यहाँ पर भी सदा सावधानी क्या है कि सदैव आईएसआई चिन्ह वाले उचित फ्यूज जिनका उल्लेख किसी विशेष अनुप्रयोग के लिए किया गया हो का ही उपयोग करना चाहिए। फ्यूज के स्थान पर किसी भी तार अथवा धातु की पट्टी का उपयोग कदापि नहीं करना चाहिए। अब हमारा आता है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव जानना जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम जानने का प्रयास करते हैं। ये आप अच्छा जल्दी से बताओ, यहाँ पे तीन प्रश्न हैं। ये बताएंगे ये क्या है, बैटरी है या सेल है, ये बताएंगे स्विच ऑन है या ऑफ है, और ये बताएंगे कि ये क्या है, विद्युत सेल है या विद्युत बल्ब है। तो देखिए ये इसको हम कहेंगे, क्या कहेंगे, सेल कहेंगे। जब सिंगल रहता है तो सेल कहलाता है। जो आप स्विच देख रहे हैं ये खुला हुआ है यानी कि ऑफ स्विच है, और ये जो है बल्ब का सिंबल है। कहता है कि हम जानते हैं कि चुंबकीय सुई एक लघु चुंबक होती है। ध्यान रखना है, ये सब अब याद रखना। चुंबकीय सुई एक लघु चुंबक होता है जो उत्तर दक्षिण दिशा की ओर संकेत करती है। चुंबकीय सुई क्या है, तो एक छोटा चुंबक होता है जो उत्तर दक्षिण की दिशा को संकोत, संकेत करता है। जब हम कोई चुंबक इसके निकट लाते हैं तो सुई विक्षेपित हो जाती है। हमने यह भी देखा है कि जब चुंबकीय सुई के निकट रखे तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तब भी सुई विक्षेपित होता है। क्या है कि जब चुंबकीय सुई के निकट रखे तार में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तब भी चुंबकीय सुई विक्षेपित होता है। क्या आप इन दोनों प्रेक्षणों में कोई संबंध स्थापित कर सकते हैं? क्या किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर वह तार चुंबक की भांति व्यवहार करता है? तो हाँ, वह चुंबक की भांति व्यवहार करता है। और ये हैं हैंस क्रिश्चियन ऑस्टेड। पिक्चर में आप देख सकते हैं ऑस्टेड साहब को। यहाँ पर समझाने का हम प्रयास अगर आपको करें तो सिर्फ इतना कर रहा है कि चुंबक सुई एक होता है। चुंबक सुई एक छोटा सा चुंबक होता है जो हमेशा उत्तर दक्षिण दिशा की ओर बताता है। चुंबक जो है जब भी हम उसके निकट कोई विद्युत परिपथ या विद्युत धारा ले जाते हैं तो चुंबकीय सुई जो है अपनी स्थान परिवर्तन कर सकता है।
यानी कि वो चुंबक की भांति काम करने लगता है। कहता है इसी प्रकार के प्रेक्षण ने Hans Christian Oersted Hans Christian Oersted नामक वैज्ञानिक को भी आश्चर्यचकित किया। वे ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने यह देखा कि जब भी किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके पास रखी चुंबक सुई में विक्षेप होता है। ये याद रखना है। क्या कहता है कि ऑस्टेड ने क्या कथन दिया कि जब भी किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके पास रखी विद्युत चुंबकीय सुई में विक्षेप उत्पन्न होता है, इससे कहा जाता है विद्युत चुंबकीय प्रभाव। यानी अतः जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह चुंबक की भांति व्यवहार करता है, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। वास्तव में विद्युत धारा का उपयोग चुंबकों के निर्माण में किया जाता है। क्या कह रहा है कि जब भी किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह चुंबक की भांति व्यवहार करता है, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं और विद्युत धारा का उपयोग चुंबक के निर्माण में भी किया जाता है। तो ये एक प्रश्न पूछा जाता है आपसे, ये परिभाषा दे देगा कि जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह चुंबक की भांति व्यवहार करता है, यह क्या कहलाता है? तो विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहलाता है। और विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के बारे में किसने बताया? तो हैंस क्रिश्चियन ऑस्टेड ने बताया था। इंपॉर्टेंट रहेगा। अब विद्युत चुंबक की यहाँ पर बनाने की बात की जा रही है, तो विद्युत चुंबक के अंतर्गत आपको एक बनाने के लिए एक विद्युत रोधी प्लास्टिक वाला या कपड़ा हुआ ढका हुआ लेना है, इनामेल लेपित यानी कि लचीला तार लेना है, इनामेल लेपित लेना है। बस यहाँ पर ये प्रक्रिया दोहरा रहा है, बनाने का प्रयास किया जा रहा है, तो हमें वो याद नहीं रखना है, हमें याद यहाँ रखना है। जो ये क्रियाकलाप किया गया है ये देख लो, यहाँ पर एक सेल लगा हुआ है, यहाँ पे स्विच ऑन है, ये कोई काटी में एक तार लपेटा हुआ है, विद्युत परिपथ किया गया और ये नीचे देखो यहाँ पर महीन महीन सा सुई लटका हुआ है। अब ये क्या प्रभाव डालता है वो देखना है। तो ये प्रभाव देखने के लिए कहता है कि उपरोक्त क्रियाकलाप में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर कुंडली चुंबक की भांति व्यवहार करती है। जब विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त हो जाता है तो कुंडली का चुंबकत्व सामान्यतः नष्ट हो जाता है। इस प्रकार की कुंडली को विद्युत चुंबक कहते हैं। विद्युत चुंबक को अति प्रबल बनाया जा सकता है, यह अत्यंत भारी बोझ उठा सकता है। यानी कि विद्युत चुंबक को हम बहुत मजबूत बना सकते हैं और ये बहुत भारी बोझ यानी कि सामान को उठा सकता है। कौन? तो विद्युत चुंबक। और विद्युत चुंबक कैसे बनता है? तो जब विद्युत धारा प्रवाहित कर किया जाता है कुंडली में तो जो कुंडली जो होता है वो चुंबक के जैसा काम करने लगता है और विद्युत धारा का प्रभाव जब समाप्त हो जाता है तो उसकी चुंबकत्व यानी कि कुंडली का चुंबकत्व जो होता है वो समाप्त हो जाता है। तो इस प्रकार जो कुंडली होती है उसे हम विद्युत चुंबक के नाम से जानते हैं।
कहता है विद्युत चुंबकों का उपयोग कबाड़ से चुंबकीय पदार्थों को पृथक करना, याद रखना है कहाँ कहाँ पर इसका प्रयोग होता है। तो कबाड़ से चुंबकीय पदार्थों को पृथक करने के लिए भी किया जाता है। डॉक्टर दुर्घटनाग्रस्त बस आंख में गिरे चुंबकीय पदार्थ के छोटे टुकड़ों को बाहर निकालने में नन्हे विद्युत चुंबक का उपयोग करते हैं। दो जगह याद रखेंगे। अब आता हमारा विद्युत घंटी। विद्युत घंटी आपने देखा होगा जो आपका घर में बेल लगा होता है वो वो भी कुछ इसी तरह से काम करता है। और मतलब यहाँ पर आपको कुछ था नहीं इसलिए मैंने हाईलाइट नहीं किया है। बस ओवरऑल इतना याद रखना है कि विद्युत घंटी जो है किस पर काम करता है, तो विद्युत चुंबक पर काम करता है। बाकी आपको कहानी पूरी दी गई थी इसलिए मैंने कुछ यहाँ पे हाईलाइट नहीं किया है विद्युत घंटी के अंतर्गत। यहाँ पर भी वही सेम प्रोसेस होता है। ये जो यहाँ देखो बैटरी लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर ये स्विच है जिसको आप ऑन करोगे तो ऑन करोगे तो ये जो कुंडली है, कुंडली में विद्युत चुंबक उत्पन्न होगा और चुंबक होता है तो ये जो ये लोहे का होता है ये क्या करता है, इसके अंदर जो है ये कंपन करना शुरू करता है और कंपन करता है तो इसमें जाकर टन टन मारता है। तो बस आपको मोटा मोटी ये याद रखना है कि विद्युत घंटी जो है किस के कारण काम करता है, तो विद्युत चुंबक के कारण काम करता है। क्लियर। और इस प्रकार ये चैप्टर होता है हमारा समाप्त। चैप्टर नंबर चौदह होता है समाप्त, लेकिन अभी वीडियो क्लास समाप्त नहीं हुआ है क्योंकि इसके अंतर्गत हम फिर से आपने क्या सीखा वो जानेंगे और इसका क्वेश्चन आंसर भी हम सॉल्व करेंगे। आप लोगों का ही अनुरोध था कि क्वेश्चन आंसर भी ऑब्जेक्टिव कराया जाए, तो मैं प्रयास करता हूँ और करूँगा आगे भी। अभी आपको प्रश्न हम करा दें। तो पहले हम समझ लेते हैं प्रमुख शब्द हमने क्या क्या पढ़ा। तो पहले हमने पढ़ा बैटरी। बैटरी क्या था, तो दो या दो से अधिक सेलों के संयोजन को बैटरी कहते हैं। विद्युत परिपथ के बारे में आपने पढ़ा, जो विद्युत धारा प्रवाहित होता है जिस परिपथ में उसे हम विद्युत परिपथ कहते हैं। विद्युत अवयव के बारे में आपने पढ़ा, वह सभी सामान जो विद्युत से चलता है उसे हम विद्युत अवयव कहते हैं। लघु पथन के बारे में आपने जाना, शॉर्ट सर्किट, जब अपरिचित यानी कि अनवांछित विद्युत धारा प्रवाहित होने लगता है तो शॉर्ट सर्किट हो जाता है, फ्यूज टूट जाता है, उसे हम लघु पथन कहते हैं। विद्युत घंटी जो विद्युत चुंबक पे काम करता है, विद्युत चुंबक जो विद्युत प्रवाहित करने पर कुंडली जो होता है वो विद्युत चुंबक के रूप में आ जाता है। विद्युत फ्यूज वो है जो आपके घरों को सुरक्षा पहल देता है। सेल होल्डर वो है जो आपको बैटरी को रखने के लिए एक जगह होती है। विद्युत साधित्र वो है जो विद्युत उपकरण होता है। विद्युत का तापीय प्रभाव जो है ये आपको क्या करता है, विद्युत ताप उत्पन्न करता है। विद्युत का चुंबकीय प्रभाव जो कि आप अर्नेस्ट को पढ़ा, अर्नेस्ट के अनुसार जो है जब विद्युत प्रवाहित किया जाता है तो वो चुंबक का रूप धारण करता है। कुंडली के बारे में आप जानते हैं।
अब आपने क्या सीखा उसको भी जान लेते हैं। तो कहता है कि विद्युत अवयवों को उनके प्रतीकों द्वारा निरूपित करना अवश्य सुविधाजनक होता है। इनका उपयोग करके किसी विद्युत परिपथ को परिपथ आरेख द्वारा निरूपित किया जा सकता है। जब किसी तार से कोई विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह तार तप्त हो जाता है, यानी कि गर्म हो जा हो जाता है, याद रखना है। यह विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहलाता है। विद्युत धारा का तापीय प्रभाव क्या है कि जब किसी तार से कोई विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह तार तप्त हो जाता है, वह विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहलाता है। तो याद रखना है, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव और विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव में डिफरेंस है। विद्युत धारा का तापीय प्रभाव ये कहता है कि जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो तार तप्त होता है, उसे हम विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। लेकिन जो विद्युत चुंबकीय प्रभाव होता है उसमें जब विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो विद्युत धारा जो होता है वो चुंबक के जैसा काम करने लगता है, उसे हम विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। तो दोनों का डिफरेंस याद रखना है। कहता है कुछ विशेष पदार्थों से बने तारों में से जब उच्च विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वे गर्म होने से पिघलकर टूट जाते हैं। इन पदार्थों का उपयोग विद्युत फ्यूज के निर्माण में किया जाता है जो विद्युत परिपथों को क्षति तथा आग से बचाते हैं। जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह चुंबक की भांति व्यवहार करता है, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। तो दूसरा और चौथा पॉइंट अब आप समझ गए होंगे। तापीय प्रभाव हुआ है जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर तार तप्त होता है, और चुंबकीय प्रभाव हुआ है जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर चुंबक की भांति कार्य करता है। लोहे के किसी टुकड़े पर विद्युत रोधी तार से लिपटी विद्युत धारावाही कुंडली को विद्युत चुंबक कहते हैं। विद्युत चुंबक बहुत सी युक्तियों के में उपयोग किया जाता है, जैसे आपका घंटी वगैरह जो था उसमें। अब यहाँ सवाल है, सवाल में तो जो वन लाइनर या ऑब्जेक्टिव रहेगा वही हम कराएंगे, डिटेल वाले तो नहीं कराएंगे। तो आइए देखिए प्रयास करते आठवां नंबर सवाल। कहता है रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। करें विद्युत सेल के प्रतीक में लंबी रेखा उसके, देखो विद्युत सेल था, हमने जाना था एक छोटा रेखा होता है और एक लंबी रेखा होता है, तो जो लंबी रेखा होता है उसे हम धन टर्मिनल कहते हैं और जो छोटा वाला जो होता है ये वाला, इसको हम ऋण टर्मिनल कहते हैं। कहते हैं दो या अधिक विद्युत सेलों के संयोजन को हम क्या कहते हैं, बैटरी कहते हैं। क्या कहेंगे, बैटरी कहते हैं। जब किसी विद्युत हीटर के स्विच को ऑन करते हैं तो इसका रक्त लाल तप्त लाल हो जाता है, तो इसका जो तार होता है, तार रक्त तप्त हो जाता है, यानी कि पूरी तरह से लाल हो जाता है। विद्युत धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित सुरक्षा युक्ति को क्या कहेंगे, विद्युत तापन युक्ति कहेंगे, विद्युत तापन युक्ति कहेंगे।
अब यह है निम्नलिखित कथनों पर सत्य अथवा असत्य अंकित करना है। कहता है कि दो सेलों की बैटरी बनाने के लिए एक सेल के ऋण टर्मिनल को एक सेल के ऋण टर्मिनल को दूसरे सेल के ऋण टर्मिनल से संयोजित करते हैं। अरे नहीं, ये गलत है। एक सेल का ऋण टर्मिनल तो दूसरे सेल का धन टर्मिनल का प्रयोग करते हैं तब जाके सेल बनता है, ठीक है, तो ये गलत हो गया। दूसरा कहता है कि जब किसी फ्यूज में से किसी निश्चित सीमा से अधिक विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह पिघल कर टूट जाता है, बिल्कुल सही है, सत्य है। ग नंबर है कि विद्युत चुंबक चुंबकीय पदार्थों को आकर्षित नहीं करता, ऐसा कैसे? ये भी ऐसा है, विद्युत चुंबक तो वही है जो विद्युत पदार्थ को चुंबकीय पदार्थ को आकर्षित करता है। घ है कि विद्युत घंटी में विद्युत चुंबक होता है, बिल्कुल होता है, ये सत्य है। यानी कि पहला और तीसरा जो है ये गलत है, दूसरा और चौथा सही है। अब आगे भी तो और ऐसा कुछ है नहीं जो आपको करना है। हाँ, आपको यहाँ जानना है, क्या आप जानते हैं? ये आप फोटो में जो दिख रहे हैं उनको हम कहते हैं थॉमस एल्वा एडिसन। क्या कहते हैं? Thomas Alva Edison. कहता है विद्युत बल्ब के आविष्कारक हैं ये। विद्युत बल्ब के आविष्कार का श्रेय प्रायः थॉमस एल्वा एडिसन को दिया जाता है। यद्यपि इनसे पूर्व भी अन्य वैज्ञानिक इस पर कार्य कर चुके थे। एडिसन विलक्षण प्रतिभा के व्यक्ति थे। उन्होंने विद्युत बल्ब, ध्यान देना है, विद्युत बल्ब, ग्रामोफोन, चलचित्र कैमरा, कार्बन प्रेक्षण सहित लगभग तेरह सौ आविष्कार किए। उन्हीं के आविष्कारों के बाद में टेलीफोन के आविष्कार को सुगम बनाया गया। यानी कि जो थॉमस एल्वा एडिसन ये किसका किसका खोज किए, आविष्कार किए, तो विद्युत बल्ब का, ग्रामोफोन का, चलचित्र कैमरा का मतलब फिल्मी कैमरा जो होता है उसका, कार्बन प्रेषक और टेलीफोन के आविष्कार, ये सभी को थॉमस एल्वा एडिसन ने बनाया है। और इस प्रकार आपका भी बल्ब जला होगा दिमाग का, ठीक है। ये होता है समाप्त। क्या होता है? चैप्टर नंबर चौदह आपका हो गया समाप्त। यहाँ तक में अगर आपको कोई परेशानी हो किसी उस पॉइंट को लेकर के, किसी तरह का सुझाव हो, तो आप हमें कमेंट में पुनः आप कमेंट में बताएं कि आपको क्या समस्या हुई। मैं अगले वीडियो में इस समस्या को वहाँ सॉल्व कर देंगे। तो आपने क्या जाना, विद्युत धारा और इसके प्रभाव, और चैप्टर नंबर चौदह हमारा समाप्त हुआ। शाम शाम तक आपको चैप्टर नंबर पंद्रह भी आपको मिल जाएगा। यानी कि प्रत्येक दिन हम आपको दो वीडियो दे रहे हैं, तो वो दोनों वीडियो आप डेली एक समय में देखा कीजिए और जितना देर पढ़ने के लिए बैठे उतना देर इस वीडियो को बिना कंप्लीट किए ना उठें और अपना नोट्स बनाते रहें।
तो अब क्या करना है, जाते जाते जो वही वही काम करते हैं आप डेली, वीडियो को क्या करना है, अपने दोस्तों तक पहुंचाना है। लाइक कमेंट शेयर तो आपको करना ही है। अगर नए हैं तो डेली वीडियो पाने के लिए आपको क्या करना है, बेल बटन को दबाना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और इन्जॉय करना है। तो फिर से हम कहना चाहेंगे कि बस यूँ ही पढ़ते रहें, पढ़ाते रहें, खेलते रहें, खिलाते रहें, घूमते रहें, घुमाते रहें, खाते रहें, खिलाते रहें, लेकिन सबसे बड़ी काम पढ़ते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।